Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.
Hello welcome my dear student, मैं आप लोग का रीजनिंग गुरु अपने चैनल पे आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। और आज जैसा कि आपके सामने दिख रहा होगा दिवाली स्पेशल, तो इस दिवाली हम आपके लिए कुछ स्पेशल लेके आए हैं, कुछ अच्छी चीज लेके आए हैं जो कि आपके एग्जाम के दृष्टिकोण से काफी महत्वपूर्ण होने वाला है। आपके जो आगे एग्जामिनेशन जितने भी हैं एस एस सी से जुड़े हुए, चाहे वनडे एग्जामिनेशन से, उसमें यह महत्वपूर्ण रोल प्ले करने वाला है। तो चलिए बिना समय गवाए आप लोग पहले सेशन को शेयर कर दीजिए ताकि ज्यादा से ज्यादा लोग हमारे साथ जुड़ सकें, क्योंकि बेटा प्रतियोगिता और कंपटीशन तो भीड़ में ही होती है, अकेले में तो हर व्यक्ति विजेता होता है। तो इसलिए जल्दी से सेशन को शेयर करिए, फिर हम अपने इस सेशन को शुरू करते हैं। आज की जो क्विज है बेहतरीन प्रश्नों की एक श्रृंखला है, उसको हम शुरू करते हैं। आपके सामने यह पहला प्रश्न दिख रहा होगा, मैं आपके लिए दिवाली स्पेशल में नंबर सीरीज लेकर आया हूं और ये दुनिया का जितना भी कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन होगा बेटा उसमें आपसे जरूर पूछा जाएगा। तो जल्दी से फटाफट सभी लोग इसका आंसर दें, देखता हूं कितने लोगों का इसका आंसर आ पाता है। चलो इसको हम सॉल्व कराते हैं। ये देखो बयालीस, पैंतालीस, बावन, पैंसठ, छियासी। एक बात समझना, जब भी आप नंबर सीरीज करना जाना तो एक बात ध्यान रखना कि जनरली नंबर सीरीज होते हैं वो दो ही प्रकार के होते हैं, एक होती है नॉर्मल सीरीज और एक होती है फ्रॉक सीरीज। नॉर्मल सीरीज वो होती है जो कि ग्रेजुअली इंक्रीज होती है और फ्रॉक सीरीज वो होती है जिसमें नंबर अचानक से बढ़ जाते हैं। अच्छा आप खुद सोचो कि कोई भी चीज, कोई भी नंबर अचानक से कब बढ़ता है? कोई भी नंबर अचानक से कब बढ़ता है? नंबर तभी बढ़ सकता है जब वो प्लस हो या, चलो हमने पेन ले लिया, तो चलो कोई भी नंबर अचानक से तभी बढ़ेगा जब उसमें गुणा होगा, तभी वो अचानक से बढ़ सकता है। नब्बे परसेंट केस में जब आपको फ्रॉक सीरीज दिखेगी तो वहां पे यही होता है कि नंबर्स जो हैं वो अचानक से बढ़ेंगे तो गुणा होगा, और दस परसेंट चांसेस ये होते हैं बेटा कि उसमें स्क्वायर या क्यूब करके ऐड या माइनस कर देगा, ऐसा इसके अलावा और कुछ हो नहीं सकता। और लेकिन चूंकि एक बात बताओ, आपके सामने जो ये श्रृंखला दिख रही है, जो सीरीज दिख रही है, उसमें देखो नंबर जो है वो तेजी से बढ़ते हुए नहीं दिख रहे हैं, धीरे धीरे बढ़ रहे हैं। तो जब धीरे धीरे बढ़ेंगे तो इसका मतलब क्या है, नॉर्मल सीरीज है, और नॉर्मल सीरीज होने का मतलब यहाँ पे हम डिफरेंस ही निकालते हैं। चलो डिफरेंस निकालो, तीन, सात, तेरह और यहां पे क्या हो जाएगा इक्कीस। अच्छा सिंगल डिफरेंस से हमें कुछ नहीं दिख रहा, सिंगल डिफरेंस से हमें कुछ नहीं दिख रहा, तो हम यहां पे एक काम करेंगे, डबल डिफरेंस पे जाएंगे। अच्छा डबल डिफरेंस पे जाओ, चार छह और आठ, तो देखो चार छह आठ तो आगे दस होगा, तो इक्कीस में दस जोड़ोगे बेटा इकतीस होगा, तो यानी आगे वाला जो नंबर होगा वो छियासी में इकतीस जोड़ने के बाद होगा, और छियासी में इकतीस जोड़ोगे तो हमारा आंसर हो जाएगा एक सौ सत्रह। हमारा आंसर होगा एक सौ सत्रह। चलिए नेक्स्ट, टाइमर आपके सामने लगा दिया, चलिए जल्दी से इसका आंसर दीजिए सभी लोग। चलो तो हमें इसका आंसर, अब देखो यह भी जो सीरीज दिख रही है यह भी कोई फ्रॉक सीरीज है, नंबर अचानक से नहीं बढ़े, इसमें भी नंबर जो है बेटा वो ग्रेजुअली इंक्रीज हो रहे हैं, धीरे धीरे बढ़ रहे हैं। तो यहाँ पे डिफरेंस निकालेंगे हम, three five nine and fifteen, difference निकालो, टू फोर सिक्स, आगे एट होगा, fifteen plus eight twenty three, forty three plus twenty three equal to sixty six. तो हमारा आंसर, उम्मीद करता हूं कि सबको चीजें अच्छे से क्लियर हो रही होंगी और समझ आ रहा होगा। चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। चलिए इसका आंसर दीजिए, आपके सामने टाइमर लगा दिया, टाइम अप। देखते हैं इसे कैसे करेंगे। अच्छा अभी तक दो प्रश्न आपने किए, तीसरा ये है, इसमें आपको देख के ये पता चल जा रहा है कि यह भी एक नॉर्मल सीरीज है, कोई फ्रॉक सीरीज नहीं है। और जब नॉर्मल सीरीज होगी तो हम यहाँ भी डिफरेंस से निकालेंगे। अच्छा तेरह minus one plus four minus nine plus sixteen. अच्छा अगर आप देख रहे होंगे, आपको जब जानते हो एक बात बताऊं, जब आप रीजनिंग पढ़ो या मैथमेटिक्स पढ़ो तो जैसे आपके घर में कथा पूजा हवन होता है तो उसमें गंगा जल बड़ा ही अनिवार्य होता है, उसी प्रकार रीजनिंग और मैथमेटिक्स में आपको स्क्वायर और क्यूब याद होना ना उतना ही अनिवार्य होता है जितना कि कथा और पूजा में गंगा जल अनिवार्य होता है। तो बिना उसके याद के बेटा आपकी नैया पार नहीं होने वाली है। तो चलो अगर जिनको याद होगा उनको तो समझ आ ही गया होगा, ये फोर का स्क्वायर है, ये थ्री का, ये टू का, ये वन का। तो एक सीक्वेंस चल रहा है, आगे क्या होगा, स्क्वायर। अच्छा, जो इवन नंबर है बेटा उसे प्लस किया गया है और जो ऑड नंबर है उसे माइनस। तो पांच तो बेटा ऑड नंबर है ना, तो हम माइनस करेंगे। और तेईस में से आप जब पच्चीस माइनस करते हो तो आपका आंसर आता है माइनस दो। तो इसका आंसर है माइनस दो। चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। चलिए इसका आंसर दीजिए सभी लोग, टाइमर चला दिया। चलिए टाइम अप, अब इससे करते हैं। अच्छा, जितने क्वेश्चन दिया उसमें मुझे लग रहा है कि सबसे आसान वाला यही था। इसका जो सीक्वेंस है बेटा, इसका जो पैटर्न है वो सीधा आपको दिख रहा होगा, plus three minus two plus three minus two plus three, तो आगे क्या होगा माइनस, तो इसका आंसर होगा दस। इसका आंसर होगा दस। उम्मीद करता हूं कि सबको चीजें अच्छे से क्लियर हो रही होंगी। अब बढ़ते हैं हम अपने अगले प्रश्न की तरफ। Time up. इसका आंसर, अच्छा एक चीज देखो, जानते हो कुछ चीजें ना केवल आपको कंफ्यूज करने के लिए दी जाती हैं। जैसे अगर मेरा व्यक्तिगत तौर पे माना, इसको कोई दिल पे नहीं लगा कि कुछ चीजें ऐसी होती हैं जो अनावश्यक होती है, उसका कोई मतलब नहीं होता। जैसे कि वो आदमी केवल आत्मसंतुष्टि के लिए करता है, और जबकि अगर वो करके वहीं रुक जाए तो उसका जीवन में कुछ नहीं हो सकता। जैसे कि मरने के बाद तेरह ही लोग करते हैं ना, और इंटर के बाद बी ए, तो ये केवल आत्मसंतुष्टि के लिए दो चीजें की जाती है, मतलब दोनों का ही ज्यादा कुछ होता नहीं है। तो चलो ऐसे इसमें हमें चीजें दिख रही होंगी। एक चीज देखो, तेरह तिरपन में से तेरह घटाओ चालीस, चालीस में से तेरह घटाओ सत्ताईस, बाकी इन्हीं नंबर्स को वो रिपीट कर रहा है, इसका कोई मतलब है नहीं। तो सत्ताईस में से फिर तेरह अगर आप माइनस करोगे बेटा तो चौदह होगा, तो इसका आंसर चौदह आ गया। बातें क्लियर हुई। अब हम बढ़ते हैं अपने अगले प्रश्न की तरफ। चलिए टाइमर ऑन कर दिया।
चलिए समय समाप्ति की घोषणा, इसको देखिए। अच्छा, ये तो आपको लग रहा है दो से शुरू होके दो सौ इक्यानवे तक पहुंचा है, तो और नंबर्स कितने हैं, एक दो तीन चार पांच, पांच ही, पांच से छह में इतने आगे तक पहुंच गया, तो जाहिर सी बात है कि यहाँ पे वो गुणे वाला कोई काम तो हुआ होगा या फिर स्क्वायर या क्यूब का काम होगा। कहने का मतलब है सीधा सा कि बेटा ये नॉर्मल सीरीज नहीं है, अब आप फ्रॉक सीरीज पे आ गए, और जब आप फ्रॉक सीरीज पे आ जाते हो तो आपको वहां पे मल्टीप्लीकेशन यानी कि गुणे की आवश्यकता होती है। देखो इधर, अच्छा एक चीज और समझो, जब भी आपको मल्टीप्लीकेशन गुणे की आवश्यकता होती है, एक बात समझ लेना कि कितने गुना जाना है। सबसे पहले कितने गुना जाना है, बाद में हम जोड़ घटा लेंगे। जैसे गोल्फ खेल देखे हो ना, पहले दूर से मारते हैं, सब पास में चला जाता है, फिर उसके बाद हल्के से उसको जो उसका होल होता है उसमें डाल देते हैं। तो यही चीजें बेटा यहाँ भी होती है कि पहले आप उसके पास पहुंच जाओ, जितने पास पहुंच सकते हो, उसके बाद जो जोड़ना घटाना होगा वो हम कर लेंगे। एक चीज देखो, ये इसका लगभग तीन गुना है और ये चार गुना। अच्छा ये तीन चार ये पांच, तो देखो दो में पांच से गुणा करके एक जोड़ा गया है, यहाँ पे लिख देता हूं, दो में पांच से गुणा करके एक जोड़ोगे तो ग्यारह होगा, ग्यारह में चार से गुणा करके अगर दो जोड़ोगे तो छियालीस होगा, छियालीस में बेटा तीन इससे गुणा करोगे तो होगा तीन छह अठारह, तीन चौबारह तेरह, एक सौ अड़तीस, एक सौ अड़तीस में तीन जोड़ोगे तो होगा एक सौ इकतालीस। अब एक सौ इकतालीस में आगे क्या करोगे, देखो पांच चार तीन तो दो, एक दो तीन दो चार, तो बेटा इसका आंसर होगा टू एटी सिक्स, यानी कि चौथा ऑप्शन हमारा सही है। बातें क्लियर हुई? अब बढ़ते हैं हम अगले प्रश्न की तरफ। चलिए इसका आंसर दीजिए, टाइमर आपके सामने चल रहा है, टाइम अप। अब बढ़ते हैं हम इसमें। अच्छा ये तो सीधा दिख रहा है ना कि ये फ्रॉक सीरीज हो ही नहीं सकता, ये तो नॉर्मल सीरीज है, और जब भी नॉर्मल सीरीज होता है तो हमें क्या करना होता है, डिफरेंस निकालना होता है। तो चलो डिफरेंस निकालते हैं।
plus one plus sixteen plus twenty five, पाँच चार, यानी कि यहाँ पे जो होगा वो एक है तो दो का स्क्वायर यानी कि चार होना चाहिए। तो एक सौ बारह में चार जोड़ोगे तो एक सौ सोलह होगा, यानी कि इसका आंसर जो आ रहा है बेटा हमारा वो एक सौ सोलह आ रहा है। अच्छा देखो कितना जरूरी है आपके लिए स्क्वायर और क्यूब याद करना। अगर पांच नंबर के आपसे पूछे जाते हैं नंबर सीरीज के क्वेश्चंस तो इसमें समझ लो कि दो से तीन जो है वो स्क्वायर और क्यूब पर ही आधारित होते हैं, तो आप खुद समझ लो कि कितना जरूरी है आपके लिए। चलिए बढ़ते हैं हम अगले प्रश्न की तरफ। ये रहा आपके सामने टाइमर। चलिए समय समाप्ति की घोषणा, बढ़ते हैं इस प्रश्न की तरफ। अच्छा यह भी देखने से लग रहा है कि यहाँ पे नॉर्मल सीरीज है, कोई फ्रॉग सीरीज नहीं, कोई मल्टीप्लाई वाला ज्यादा काम हो नहीं रहा, तो डिफरेंस ही निकालो। डिफरेंस निकालो जरा, देखो कितना हो रहा है, तीन ग्यारह सत्ताईस, और ये देखो सैतालीस में बेटा अगर आप तीन जोड़ोगे तो पचास होगा, छप्पन और जोड़ना पड़ेगा तभी तो एक सौ पहुंचोगे एक सौ छह पे, यानी ये उनसठ हो गया, ये आठ, ये सोलह, ये बत्तीस, मतलब हर बार दोगुना हो रहा है, तो ये हो जाएगा चौसठ, यानी कि उनसठ में चौसठ जोड़ो और उसके बाद उसमें एक सौ छह जोड़ो तो हमें आगे वाला नंबर मिलेगा। तो एक सौ छह, उनसठ और चौसठ, नौ छह पंद्रह, पंद्रह चार उन्नीस, छह पाँच ग्यारह बारह, एक एक दो, दो सौ उनतीस इसका आंसर है, यानी कि ऑप्शन चौथा वाला हमारा सही आंसर है। उम्मीद करता हूं कि सबको अच्छे से क्लियर हो रहा होगा। बढ़ते हैं अपने अगले प्रश्न की तरफ। चलिए इसका आंसर दीजिए। बहुत बढ़िया क्वेश्चन है, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, पूछा गया ये अभी हाल ही में।
चलिए समय खत्म हुआ आपका। देखो अभी मैंने बताया कि हाल ही में पूछा गया प्रश्न है, और अब जो है ना कि थोड़ा सा अगर एग्जामिनर आपको परेशान करना चाहेगा तो इस प्रकार के प्रश्नों को देगा ताकि आप थोड़ा सा सोचें। अच्छा एक बात बताऊं, ये चार गुना है, ये आठ गुना है, तो यहां पर जो भी नंबर होगा उसमें दो से गुणा किया जाएगा तो हमें ये मिलना चाहिए। हमें पता नहीं, मान लेते हैं कि वहां यहाँ पे x है, इसमें दो से गुणा करो तो छह आना चाहिए, तो यहाँ गुणा उधर जाके भाग में हो जाएगा तो छह बटा दो यानी कि यहाँ पे बेटा तीन होगा, तो इसका मतलब है यहाँ पे तीन। अब देखो इसमें पॉइंट फाइव से गुणा किया गया तो तीन आया, इसमें एक से, फिर यहाँ दो से, चार से, एक हमें सीक्वेंस मिल गया। तो इसका आंसर है ऑप्शन ए, यानी कि इसका आंसर आएगा बेटा तीन। चलिए बढ़ते हैं अपने अगले प्रश्न की तरफ। चलिए इसका आंसर दीजिए। तो चलिए समय समाप्त हुआ और उम्मीद करता हूं कि यह प्रश्न जो है बहुत ही आसान है, बहुत ही आसानी से लग गया होगा। अच्छा, दिवाली का समय है, आपको दिख भी रहा होगा कि दीपक लगा हुआ है, कितना अच्छा लग रहा है। वैसे दिवाली का त्योहार जो है ना वो काफी अच्छा होता ही है, क्योंकि यह एक त्योहार ही नहीं, आप इसको ऐसे लो ना कि यह समाज में चाहे वो बच्चा हो, युवा हो या फिर बुजुर्ग हो, हर व्यक्ति को यह बहुत ही अच्छा और बड़ा संदेश देता है। बस फर्क होता है कि हम उसे समझ पाते हैं या नहीं है। अच्छा, जानते हो, लगभग उम्मीद करता हूं कि सभी लोगों को पता होगा, यह दिवाली मनाया जाता है भगवान राम के अयोध्या वापसी पर। वो वापसी के त्योहार के रूप में दिवाली मनाया जाता है और इस, इसका जो मतलब महत्व है वो इसलिए भी बढ़ जाता है क्योंकि वह अपने जीवन का जो संघर्षों का दौर था उसको पूर्ण करके वह वहां पे पहुंचे थे। इसलिए जब वह संघर्ष जब वह अयोध्या से जा रहे थे तो राम थे, लेकिन जब वो अपना संघर्ष पूरा करके चौदह वर्ष के उपरांत अयोध्या लौटे तो मर्यादा पुरुषोत्तम श्री राम बन के लौटे। तो यह समझ लो कि यह सीख है कि जितना संघर्ष करोगे उतना ही अच्छा व्यक्तित्व और चरित्र होगा, और इंसान के व्यक्तित्व की पूजा की जाती है, उसके चरित्र की पूजा की जाती है, ना कि उसे और किसी चीजों की। तो बाकी चलो अब कुछ ज्यादा ही धार्मिक चीजें हो गई, अब आते हैं अपने प्रश्नों पर। चलो डिफरेंस निकालो इसका।
Minus six minus twelve. अब देखो उनचास में एक जोड़ोगे तो पचास होगा और तेईस इधर, यानी कि हो गया चौबीस, इसमें से चौबीस माइनस किया गया और इसमें से अड़तालीस माइनस किया गया। मतलब देखो छह बारह चौबीस अड़तालीस हर बार दोगुना हो रहा है, तो यहाँ बेटा छियानवे ही माइनस किया जाएगा। और जब आठ सौ एक में से आप छियानवे माइनस करोगे तो ग्यारह में से छह जाए पांच, लास्ट में जिसके पांच होगा वही हमारा आंसर होगा। अच्छा दो में, चलो ठीक है, यहाँ बचा नौ, नौ में से नौ जाए जीरो, यानी सात सौ पांच, तो हमारा आंसर है सात सौ पांच। उम्मीद करता हूं कि सबको चीजें अच्छे से क्लियर हुई होगी। अब बढ़ते हैं हम अपने अगले प्रश्न की तरफ। चलिए टाइमर लगा दिया आपके सामने, टाइम अप, समय समाप्ति की घोषणा। चलो इसमें क्या हो रहा है, चलो देखते हैं। अच्छा ये लगभग सारे दोगुने हैं, दो से गुणा करके तीन जोड़ो तेरह होगा, दो से गुणा करके तीन जोड़ो तेरह गुना के छब्बीस तीन उनतीस, इसमें उनतीस गुना के अट्ठावन तीन जोड़ो इकसठ होगा। तो अब ये सीक्वेंस मिल गया कि दो से गुणा किया जा रहा है और फिर तीन जोड़ा जा रहा है। तो एक सौ पच्चीस गुना दो सौ पचास, दो सौ पचास प्लस तीन दो सौ तिरपन हमारा आंसर है। बातें क्लियर हुई, समझ आया? चलो बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। तो आपके सामने अब ये प्रश्न दिख रहा है, अब जल्दी से आप सभी लोग इसका आंसर दीजिए, मैं टाइमर लगा दे रहा हूं। चलिए जल्दी से इसका आंसर दीजिए सभी लोग। आपके सामने क्वेश्चन दिख रहा है, जल्दी से सब लोग इसका आंसर दें। चलिए अब इसे करके बताते हैं इसका आंसर क्या है। इधर देखो, इसका अंतर बेटा तीन हुआ, इसका अंतर पांच, इसका अंतर सात और ये नौ हुआ। तो देखो तीन पांच सात, मतलब ऑड नंबर की सीरीज चल रही है। तो फिर नौ के बाद क्या होगा, ग्यारह। तो सत्ताईस में आप ग्यारह जोड़ोगे तो क्या होगा, अड़तीस। तो इसका आंसर होगा बेटा थर्टी एट। उम्मीद करता हूं कि सबको अच्छे से ये बातें क्लियर हुई होगी। चलो ये तो बहुत आसान है, इसका आंसर दो जल्दी से फटाफट।
चलिए समय समाप्ति की घोषणा। ये देखो, ये बेटा है सेवन का स्क्वायर, इलेवन का स्क्वायर, थर्टीन का स्क्वायर, मतलब ये जो प्राइम नंबर है उनके स्क्वायर करके, तो सात ग्यारह तेरह के बाद सीधे प्राइम नंबर हमारा होता है सत्रह, तो सत्रह का स्क्वायर होता है दो सौ नवासी। तो इसका आंसर है हमारा दो सौ नवासी। बातें क्लियर हुई? अब हम बढ़ते हैं अपने अगले प्रश्न की तरफ। चलिए इसका आंसर दीजिए जल्दी से सभी लोग। चलिए समय समाप्ति की घोषणा, और आज के वीडियो में बस इतना ही, हम मिलेंगे अगले वीडियो में। अच्छा हाँ, ये प्रश्न जो आपको है ना सामने दिख रहा है, अगर जिनके आंसर आ गए चलो ठीक है, नहीं आए तो हम मिलेंगे अगले वीडियो में इसे लेकर के। ये आपका है होमवर्क, इसलिए होमवर्क के लिए दे रहा हूं क्योंकि ये बहुत ही बेहतरीन क्वेश्चन है, बहुत ही बढ़िया प्रश्न है। अगर समझ लो कि जिसने इस प्रश्न को कर लिया, ये समझ जाना कि हाँ वो उसकी जो मानसिक मतलब क्षमता है उसमें विकास हुआ है, वो अच्छा कर सकता है, बेहतर कर सकता है किसी भी एग्जाम के लिए। ये मतलब इतने स्टैंडर्ड लेवल का क्वेश्चन है और ये अभी हाल ही में पूछा गया प्रश्न भी है। अगले वीडियो में मैं इसका उत्तर भी आप लोगों को दूंगा, और तब तक के लिए आप सभी लोगों को मेरी तरफ से दीपावली की हार्दिक बधाई एवं शुभकामनाएं। दिवाली एंजॉय करिएगा अच्छे से, लेकिन सुरक्षित तरीके से। जय हिंद।
Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.